हेलो फ्रेंड, मेरे चैनल पे आप सभी का स्वागत है। हमने यहाँ बिरानी खेत में थाई एप्पल बेरी के प्लांट लगाए हुए हैं, तो उनमें जो पानी की सुविधा है वो किस प्रकार यहाँ पे कर रखी है वो दिखाऊंगा मैं आपको। ये देखिए, ये डिग्गी बनाई हुई है हमने, ज़्यादा बड़ी तो नहीं है, साढ़े चार फुट गहरी है और इसकी लंबाई चौड़ाई तो ज़्यादा तो नहीं है, लगभग दस इंटू बारह के लगभग है लंबाई चौड़ाई इसकी, और साढ़े चार फुट के करीब ये गहरी है। क्योंकि फ्रेंड यहाँ पे जो पानी है वो लगभग दो किलोमीटर दूर से ला के डालना पड़ता है। अब तो यहाँ पे सुविधा हो गई है कुछ, पर पहले जब ये बाग लगाया था तब हमें पानी है वो गांव से लाना पड़ता था। गांव में जो नहर है वहाँ से, और वो यहाँ से लगभग दो किलोमीटर दूर पड़ती है, टैंकर के द्वारा लाना पड़ता था, इसके अंदर डालते थे। और इसमें भी क्या सुविधा कर रखी है ये बताता हूँ आपको। ये लॉक बनाया हुआ है इसका साधारण सा, ये खुल गया, यहाँ पे एंट्री हो गई है। ये देखिए फ्रेंड, ये हमने यहाँ पे एक पाइप लगाई हुई है और ये पाइप है वो अंदर पूरी इसके गहराई में साढ़े चार फुट, और इसके अंदर भी गड्ढा किया हुआ है इस पाइप के अंदर। तो हम क्या करते हैं, इसके अंदर समरसीबल इसके अंदर डाल देते हैं, जो समरसीबल होती है इसके अंदर डाल देते हैं ताकि वो खड़ी रहे, और उसको फिर अल्टरनेटर के द्वारा यहाँ पे चलाया जाता है। अल्टरनेटर है ट्रैक्टर के पीछे लगाया हुआ है, वो ला के यहाँ पे चला देते हैं समरसीबल को। और जो समरसीबल है उसकी जो पाइप है वो मैं बता देता हूँ आपको किस प्रकार हमने उसकी सुविधा भी यहाँ पे खेत में कर रखी है। ये देखो, यहाँ पे हमने बोर किया हुआ था, लेकिन जो बोर है उसका पानी है वो बिल्कुल खारा है, पर इसको हमने उखाड़ा नहीं कि पड़ा रहने दो जो भी है। उसके बाद ये जो पाइप आप देख रहे हो इसके अंदर डाली है, इस पाइप में वो समरसीबल की पाइप लगा देते हैं, और जो ये पाइप है वो पूरी पूरी यहाँ बीच में बिछाई हुई है, तो उसके बीच बीच में यहाँ पे हमने कट लगाया हुआ है और वहाँ पे मोड़ लगा के रखे हुए हैं लोहे के, इस प्रकार के मोड़ हैं, इस प्रकार के ही हैं। और उसके अंदर क्या करते हैं, जो नल की पाइप होती है वो इसके अंदर डाल देते हैं, और वो पाइप लेके इस साइड में पूरी और इस साइड में इस तरफ जो पानी है वो एक एक पौधे के अंदर हम डालते थे। अब तो यहाँ पे सुविधा अलग कर ली है, पर पहले यहाँ पे कोई जब लगाया था तो कोई सुविधा नहीं थी, तो मेहनत तो काफ़ी करनी पड़ी। पर आप देख सकते हो जो बगीचा हमने तैयार किया है तो काफ़ी अच्छा हो गया है अभी ये। तो ये सारी हमने यहाँ पे सुविधा कर रखी है पानी के लिए। वीडियो कैसा लगा, इस प्रकार के और वीडियो पाने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you friend.